Hello everyone, welcome back to my YouTube channel English school. आज की जो हमारी स्टोरी है the poor man's virtue. Poor mean होता है गरीब, मैन मीन होता है आदमी, इसके ऊपर ही एपोस्ट्रोफी एस लगा हुआ है जिसका मतलब है का, के, की। वर्चू मीन होते हैं गुण, यानी गरीब आदमी के गुण। Ram was a poor farmer. Ram was mean था, अ मीन एक, पुअर मीन गरीब, फार्मर मीन किसान। राम एक गरीब किसान था। He had nothing but a small piece of land. He had nothing यानी उसके पास कुछ नहीं था, नथिंग मीन कुछ नहीं, बट, बट मीन होता है के सिवाय या के अलावा, a small piece of land भूमि के एक छोटे से टुकड़े के अलावा, स्मॉल पीस होता है छोटा टुकड़ा, ऑफ लैंड भूमि का, यानी भूमि के एक छोटे से टुकड़े के अलावा उसके पास कुछ नहीं था। ही ग्रू वह उगाता था, वट एवर जो कुछ भी, ही कुड वह कर सकता था यानी उगा सकता था, इन दैट लैंड उस भूमि में, जो कुछ भी वो उस भूमि में, उस छोटी सी भूमि में उगा सकता था वो उगाता था। Ram was also very kind. Ram was mean था, ऑल्सो मीन भी, वेरी मीन बहुत, काइंड मीन दयालु, राम बहुत दयालु भी था। He used to go, he mean वह, गो मीन होता है जाना, गो से पहले यूज्ड टू लगाया गया है तो इसका मतलब होता है कि वो रेगुलर बेसिस पर ऐसा करता था यानी प्रतिदिन जाता था। He used to go to a nearby temple, nearby mean पास के या नज़दीक के, टेम्पल मीन मंदिर में, एंड और गिव ऑफरिंग, गिव मीन देता था, ऑफरिंग्स मीन प्रसाद, टू दी डाइटी देवता को। वो प्रतिदिन जो पास में मंदिर था उसमें जाता था और देवता को प्रसाद देता था। ऑफरिंग्स मीन होता है प्रसाद, to the deity, deity mean देवता को। वंस, वंस मीन एक बार, ही टुक वह ले गया, टेक मीन होता है ले जाना, ये टेक की सेकंड फॉर्म है, टुक ले गया, टू बनानाज दो केले, टू दी टेम्पल उस मंदिर में, एक बार वो उस मंदिर में दो केले ले गया। व्हेन जब, he was about to enter into the temple, he mean वह, वाज मीन था, अबाउट टू एंटर प्रवेश करने वाला, अबाउट टू एंटर यानी प्रवेश करने वाला, इनटू दी टेम्पल उस मंदिर में, जब वो उस मंदिर में प्रवेश करने वाला था, अ संन्यासी स्टॉप्ड हिम, एक संन्यासी ने उसे रोक लिया, स्टॉप्ड मीन रोक लिया, ही मीन उसे, एंड और सैड कहा, आई एम सो हंग्री मैं बहुत भूखा हूँ, can you give me something to eat क्या तुम मुझे कुछ खाने को दे सकते हो, give me mean, give mean होता है देना, मी मीन मुझे, समथिंग मीन कुछ, टू ईट खाने को, क्या तुम मुझे कुछ खाने को दे सकते हो। Ram gave the two bananas to the sanyasi without hesitation, Ram ने गेव मीन दिए, दी टू बनानाज वे दो केले, टू दी सन्यासी उस सन्यासी को, विदाउट हेजिटेशन बिना किसी हिचकिचाहट के, विदाउट मीन होता है के बिना, हेजिटेशन मीन हिचकिचाहट के, यानी उसने उस सन्यासी को वो दो केले बिना किसी हिचकिचाहट के दे दिए। दी सन्यासी आस्क्ड, सन्यासी ने पूछा, what will you offer to the deity now, अब तुम देवता को क्या दोगे, यानी प्रसाद में अब तुम देवता के लिए क्या लेकर जाओगे। राम आंसर्ड, राम ने उत्तर दिया, इफ यदि, this bananas can quench your hunger that too is a service to God. This bananas ये केले, कैन क्वेंच शांत कर सकते हैं, योर हंगर तुम्हारी भूख को, that too is a service to God वो भी भगवान की एक सेवा होगी। The sanyasi was very pleased, जो सन्यासी था, वाज मीन था, वेरी मीन बहुत, प्लीज्ड मीन खुश हुआ, विद मीन के साथ, दी ऑनेस्टी ईमानदारी, एंड और काइंडनेस दयालुता के साथ, ऑफ राम राम की।
दैट कि he bestowed many boons upon him, उसे, उसने उसे बहुत सारे वरदान दिए। बोस्टेड मीन होता है देना, बोन्स मीन वरदान, अपॉन हिम उसको यानी राम को। जो संन्यासी था वो उसकी ईमानदारी और दयालुता से बहुत प्रसन्न हुआ और उसने राम को बहुत सारे बोन्स दिए यानी वरदान दिए। एंड और made him a very rich man, और उसे एक बहुत अमीर आदमी बना दिया। इवन देन तब भी Ram continued his charity, Ram ने कंटिन्यूड मीन जारी रखी, हिज चैरिटी उसकी दयालुता या फिर जो दान वगैरह वो करता था उसने जारी रखा। So moral of the story है ऑनेस्टी पेज गुडनेस, जो ईमानदारी है वो हमेशा अच्छाई दिलाती है या अच्छाई तक लेकर जाती है।